नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमेद और आप देखरें नौलेज नोर दोस्तों ऐसा कि आप सभी को पता है आज है संडे और आज के दिन इस चैनल पर एक इस वेशल वीडियो आती है जो कि रेल यात्रा के दोरान हुई कुछ ऐसी घटना से रिलेटेड होती है जिससे हम सभी को कुछ न कुछ सीखने को मिलता है दोस्तों आज की जो घटना है मेरे एक सब्सक्राइबर अरविंद कुमार जो की यूपी के भटनी के रहने वाले हैं इन्होंने शेयर करी है ये स्टोरी मुझे इतनी पसंद आई कि अगर आप इसे अंत तक देखेंगे तो आप भी एमोशनल हो जाएंगे दोस्तों ये जो घटना है दिसंबर 2018 की है और ये जो अरविंद कुमार है ये केमेश्ट्री के टीचर है साथी साथ ये कोचिंग इस्टिचूट भी चलाते है दोस्तों जो कोचिंग इस्टिचूट था उसमें कुछ बच्चे जो है अपने टीचर यानि की अरविंद कुमार का बड़े सेलिब्रेट करने के लिए वारणसी जाने का प्लानिंग किया वारणसी जाकर वहाँ पर घूमते फिरते और अपने टीचर का बड़े सेलिब्रेट करते 18 दिसंबर 2018 को सभी बच्चे वारणसी जाने के क्रम में अपने टीचर से बताए कि सर आप मेरे साथ चलिए वहाँ पर चलकर हम लोग वारणसी घूमेंगे साथ ही साथ आपका बड़े सेलिब्रेट करेंगे इसके लिए सर ने अपने बच्चों को साथ सारी चीजे डिसकस करी और उसके बाद भटनी रेल्वे स्टेशन से एक मेमू ट्रेन जाती है उसी से जाने का सभी लोगों ने प्लानिंग किया सर जो है टाइमिंग वगरा देखने के बाद बच्चों को बताए कि सभी को साथे चार बज़े तक रेल्वे स्टेशन पर पहुँच जाना है क्योंकि वहाँ से जो मेमू ट्रेन थी वह पांच बज़े खुलती है सर के कहे अनुसार सभी बच्चे साड़े चार बज़े तक ये भट्टनी रेल्वे स्टेशन पर पहुँच जाते है स्टेशन पर पहुँचते ही सर लोकल ट्रेन का टिकट लेते हैं और वहाँ से पता चलता है कि ये जो मेमू ट्रेन है वह डेड़ घंटे लेट रहती है तो करिब साथ बज़े वह ट्रेन आती है और सभी बच्चे खुशी खुशी ट्रेन में बैट जाते है दोस्तो ट्रेन वहाँ से चलना शुरू करती है और चलते चलते सलेम पूर रेल्वे स्टेशन पर पहुंचती है सलेम पूर रेल्वे स्टेशन पर सभी बच्चे उतर कर टीचर वहाँ पर सभी को चाय पिलाते हैं चाय पीने के बाद बच्चे लोग बोलते हैं कि सर जी बहुत गंदी चाय ये है, ऐसा चाय मैंने पहले कभी नहीं पी है, तो सर हसते हुए बोलते हैं कि बेटा ये जो इस्टेशन का चाय है और इस्टेशन का चाय ऐसा ही होता है, वहाँ से जो है ट्रेन पर सभी बच्चे ब मतलब क्या है तो सर जी उन्हें रोड का इतिहास बताते हैं कि किसी भी railway station के बाद road suffix क्यों लगा जाता है सभी बच्चे जान करें बहुत उत्सुक होते हैं और वो जो है उनके अंदर बहुत खुशी होती है कि ये जो है सर जी हमको बता है कि किसी railway station के बाद road क्यों लगा जाता है दोस्तों आगे बढ़ते बढ़ते अगला railway station आता है मौउ मौउ पर होता क्या है कि बहुत सारे गौाला लोग अपने दूद की बाल्टी लिए फटा फट चड़ते हैं और जो train की जो window है window के पास जो grill लगे रहते हैं लोहे के उस पर एक एंगल बना कर अपनी बाल्टीों को लटकाते रहते हैं और साथी साथ कूच जो है गौाले लोग अपने cycle को भी यहाँ पर इस तरह से लटका देते हैं तो यह सारी चीजों को देख कर बच्चे लोग बहुत खूश होते हैं और सर से यह सारी बारे में पूशते हैं दोस्तों यह सुकता बच्चों के अंदर इसलिए रहती है कि वो जो दसों बच्चे थे वो पहली बार train में यात्रा कर रहे थे तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि अगर कोई पहली बार किसी यह train में यात्रा करेगा तो उसे कितनी खूशी हो रही होगी सभी बच्चे जो थे उसमें से कोई विंडो के बाहर देखता है कोई पटरियों के पीछे देखता है कोई tracks की आवाज सुनता है कोई train को दूर से ऐसे निहारता है इस तरह से करते-करते बच्चे बहुत खूशी-खूशी जा रहे थे और उनके मन में बहुत उच्छता थी कि आज हम लोग पहली बार train में बैट रहे हैं और जा रहे अपने सर का बढ़ड़े मनाने दोस्तो ट्रेन आगे बढ़ते-बढ़ते फाइनली जो है train सारनाथ railway station पर पहुंसती है जैसा ही सारनाथ railway station पर आती है उनकी मेमू train और वहाँ पर वो train रूख जाती है करीब एक डेड़ घंटे तक train को वही पर रोग दिया जाता है रीजन यह रहता है कि वहाँ सारनाथ railway station पर उस train को रोग कर और जितनी भी express train ने है उनको पास दिया जा रहा था ये चीज़े देखते-देखते करीब एक डेड़ घंटे बीत गए और एक डेड़ घंटे के बाद सर ने सोचा कि इनकी जो टूर की प्लानिंग थी सर ओलरेड़ एक डेड़ घंटे लेट हो गय थे साथी साथि यहाँ एक डेड़ घंटे और होने के बाद इनकी time काफी जो है यही पर ब्यतित हो जा रही थी यानि कि यह बहुत ज़्यादा लेट हो रहे थे तो इन्हों ने सोचा कि अगर हम यहीं पर लेट हो जाएंगे तो फिर हम वारंड सी घूमेंगे कब और उधर से इनको वापस भी आना था इस चकर में करते करते करीब डेड़ दो घंटे होने लगे ट्रेन चलने का नाम नहीं ले रही थी और दूसरी जो में लाइन से एक्सप्रेश ट्रेने थी वो आ रही थी और कुछ दे रुखने का बाद फटाफट वहाँसे निकलती जा रही थी तो ये सारी चीज़ों को देखने के बाद सर ने सोचा कि क्यों ना एक्सप्रेश ट्रेनों में चला जाए और वहाँ से जल्दी से पहुँच जाएंगे वांडसी रेलवेस्टेशन उसके बाद वहाँ से फिर हम लोग घोम होंके वापस आ जाएंगे लेकिन फिर इन्होंने सोचा कि इनके पास जो है लोकल ट्रेन का टिकट था और उसको लेकर वो एक्सप्रेश ट्रेन में नहीं जा सकते थे इनको प्रॉब्लेम हो सकती थी ये सोच कर वो जितनी भी ट्रेने आ रही थी उसे इग्नोर करते जा रहे थे लेकिन काफी समय के बाद जब ये ट्रेन चलने का नाम नहीं ले रही थी तो फाइनली इन्हें उन्हें डिसीजन लिया कि चलते हैं उस ट्रेन में बैट जाते हैं जो भी टीटी मिलेंगे उनको कुछ पैसे दे कर सारी चीज़ों को बता देंगे और वारंसी रेले स्टेशन पर उतर जाएंगे फिर उसके बाद एक एक्सप्रेश ट्रेन आती है और ये सभी बच्चों को लेकर जो दसो बच्चे थे उस एक्सप्रेश ट्रेन में बैट जाते हैं दोस्तो ट्रेन में तो कोई टीटी नहीं मिलते हैं, लेकिन जैसे यह वारंसी रेल्वे स्टेसन पर पहुंचते हैं, और इस टेसन से बाहर निकलने के क्रम में, वहाँ पर जो टीसी है, वो इनको और साथी साथ सभी बच्चों को पकड़ लेते हैं, और इनसे करते हैं टिकट कब से रूकी हुई थी तो हम express train में बैट कर आ गए सारी अपनी कहानी बताए लेकिन वो जो TC थे वो इनकी एक भी न सुनी और बोला कि आपको जो है यहां से पैसा देना पड़ेगा और वो वहाँ पर 4000 रुपे की इनसे डिमांड किये दोस्तों सोचिए कैसा माहौल रहा होगा कि किस तरह से बच्चे लोग खुशी-खुशी कितनी खुशी मनाते हुए वो यहां पर आ रहे थे अपने सर का बड़े celebrate करने और यहां पर आ के सारे बच्चे पहली बार train में आत्रा कर रहे थे और इस परिस्थितियों में फंस गए 4000 रुपे जब इनसे वो डिमांड किये तो सर ने बोला कि मेरे पास उतने पैसे नहीं है तो finally जो है वो TC उनको head TT जो की TC का office रहता है वहां पर ले जाकर उनको जमा कर दिये और वहां पहुंचने के बाद जो head TT थे उन्होंने भी इनसे यही बोला कि आपको 4000 रुपे देना पड़ेगा काफी जो है 20-25 मिनट request करने के बाद उनसे भी सारी कहानी इन्होंने बताई सभी बच्चे बाहर बैठ कर अपने सर का इंतिजार कर रहे थे उनको समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है जो है काफी जो है उनको समझाने के बाद उन्होंने बोला कि सर मेरे पास 2000 रुपे ही है 4000 रुपे नहीं है हम टूर पर बच्चों को लेकर आये थे तो उन्होंने बोला कि आप 2000 रुपे फिर दे दीजिए तो उन्होंने बोला कि अगर हम 2000 रुपे दे देते हैं तो फिर हम वापस बच्चों को लेकर कैसे जाएंगे ये सब कहने सुनने के बाद 1500 रुपय में वो जो टीटी है उनसे जो है 60 गाठ हुई यानि टीटी 1500 रुपय में माने और तब जाकर इनको छोड़े दोस्तों सोचिए कि बच्चे लोग घूमने गए थे उनको नहीं पता था कि ये घूमने का महौल कैसा होता है और इनको RPF जो है वो बोले कि अगर जो टीटी सी लोग थे अगर आप पैसे नहीं देंगे तो आपको RPF को सुपूर्ट कर दिया जाएगा यानि आप जेल में जाएंगे तो कैसा महौल रहा होगा कि ये लोग गय थे घूमने और लाश्ट में उनको जेल में जाने की नौबत आने लगी ये सारी चीज़ देखने के बाद 1500 रुपे में जो उनका सॉलूसन निकला 1500 रुपे दे कर मातर 500 रुपे सर के पास बचे और उस 500 रुपे को लेकर वांड़ सी रेलेशेशन से बाहर निकले इन्होंने बोला है कि घूमने का जितना भी मजा था बिल्कुल किरकिरा हो गया क्योंकि इनके पास तो पैसे ही नहीं बचे बच्चों के पास जो भी 150 रुपे होंगे पस इसी में घूमने को बच्चों लोगों को मौका मिला दोस्तों यहाँ पर मुझे एक चीज़े बहुत बुरी लगी कि यह टीटी लोग के अंदर थोड़ी सी इंसानियत होनी चाहिए सारी चीज़े जानने के बाद कम से कम कुछ पैसे लेकर सारी चीज़ेशों को जो है एक दो घंटे घूमने के बाद बस जैसे तैसे इन्होंने घूमा और शाम को जो है अपनी ट्रेन पकड़ कर सुबह पांच बज अपने घर को वापस आ गए दोस्तों इन्होंने लिखा है कि सर आप ये बताईए कि क्या इसमें मेरी कोई गलती थी या फिर अगर मेरी गलती थी तो मुझे यहाँ पर क्या करना चाहिए था ताकि मैं इन फ्यूचर अगर यात्रा करूँ तो इन सभी चीजों से सतर्क रहूँ तो दोस्तों मुझे लगा कि आप लोगों के साथ ये कहानी बता कर इसकी जो यहाँ पर चीजें हैं क्या होनी चाहिए आप लोगों को जरूर बताया जाए ताकि आप अगर यात्रा करें तो आप भी इन सभी चीजों से सतर्क रहें दोस्तों अगर आप देखें कि रेलवे के नियम के मुतापिक अगर आप जाएंगे लेकिन अगर आप से पूछा जाएंगे कि यहाँ पर सॉलूसन क्या होना चाहिए था तो जब कभी भी आप यात्रा करें और ऐसी परिस्सिती हो आपको लगता है कि आप कहीं भी लोकल ट्रेन से जा रहे हैं बीच में वह ट्रेन लेट हो सकती है और आपको एक्स्परेस्टेन से जाना पड़ जाए या फिर सुपरफास्ट से जाना पड़ जाए तो आप अपने स्टेशन से ही सुपरफास्टेन का टिकट लेकर निकलिये क्योंकि एक जो passenger train है उससे just दुगना यानि कि बहुत कम ही पैसे समझी है जिस तरह से penalty ली गई उससे तो कम ही पैसे में आप express train की कोई भी express train आती आप उसमें बैट कर जा सकते थे तो आप कमी भी यात्रा करें तो अगर इस तरह का आपका part by part यात्रा हो आपको train ओगार छोड़ना पड़ रहा हो तो कोशी से ही किजिए कि आप super fast train का ticket ले लीजे क्योंकि express train से 15 रुपे जादा ही super fast का लगता है और अगर super fast का नहीं लेते हैं तो कम से कम express train का ticket जरूर लीजे ताकि आप कोई भी train को बद ले तो आपको कोई यहाँ पर दिक्कत ना हो क्योंकि अगर आप देखेंगे तो भटनी से वारनसी का जो जेनरल का किराया है वो 65 रुपे है और express train का किराया 140 रुपे है तो अगर आप 140 रुपे दे कर निकले होते तो आप कोई भी train को change करके बड़े ही आसानी से वहाँ पर पहुँच जाते आपको कोई भी problem नहीं होती तो in future अगर कभी भी आप यात्रा करे और आपकी यात्रा इस तरह से part by part हो आपको कई सारी train को बदलना पड़ रहा हो तो आप कोशिस यही किजिए कि आप express train का ticket लेकर निकलिए ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो तो दोस्तो इस वीडियो में हमें यही सीखने को मिला उमीद करता हूँगा आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपकी कोई भी इस तरह की स्टोरी हो और आप चाहते हैं कि मैं उसे वीडियो बना कर लोगों के सामने पेश करूँ तो आप मेरे comment box या फिर instagram पे लिग सकते हैं वहाँ मैं कोशिस करूँगा कि अगले संडे उसे वीडियो के रूप में लाऊँ ताकि सभी कोई सभी चीजों के बारे में पता चल सके तो इस वीडियो बस इतना ही मिलते हैं कि अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद